हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 5 दिसंबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इम्पोर्टेंट और एग्जाम ओरिएंटेड न्यूज़ होगी वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं आपको मिलेगी Telegram पर, जिसके, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर टाइप करके भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे, यहाँ पर एक न्यूज़ मेंशन करी गई है ईरान को लेकर। ईरान काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में, मैंने कई बार रिपीट किया है कि वेस्टर्न एशियन कंट्री में कोई कंट्री अगर कंटिन्यू न्यूज़ में वो है ईरान। ईरान के अंदर पिछले दो महीनों से प्रोटेस्ट चल रहा है। प्रोटेस्ट क्यों चल रहा है, प्रोटेस्ट के बारे में आपको थोड़ा बता देता हूँ। वहाँ पर एक मोरालिटी पुलिस है और वहाँ पर एक महिला की डेथ हो गई थी क्योंकि मोरालिटी पुलिस ने उसको कस्टडी में ले लिया था और उसके ऊपर एलिगेशन लगाया कि उन्होंने जो हिजाब है वो प्रॉपर तरीके से नहीं पहना था। और उसके बाद दो महीने से लगातार यहाँ पर प्रोटेस्ट हो रहे हैं। इन्हीं सब प्रोटेस्ट को देखते हुए ईरान ने एक रेयर जेस्चर शो किया, यानी ईरान ने अपने इस डिसीजन को एक तरीके से रिवर्स कर लिया कि मोरालिटी पुलिस जो है उसको बंद कर दिया जाएगा। और ये क्यों हुआ है? क्योंकि लगातार दो महीने से प्रोटेस्ट हो रहा है, बड़ी संख्या में लोग जो है सरकार के एक तरीके से अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर रहे हैं। इवन ये जो मोरालिटी पुलिस है या फिर एक तरीके से कह सकते हैं कि एंटी हिजाब मूवमेंट भी आपको देखने को मिलेगा, और सेकंड यहाँ पर एंटी गवर्नमेंट जो है वो मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। इन्हीं सब चीज़ों की वजह से यहाँ पर ये डिसीजन लिया गया। जो महिला जिसकी डेथ हुई थी महाशा अमीनी, और ये 22 ईयर ओल्ड ईरान की कुर्दिश ओरिजिन थी, जिनकी 16 सितंबर को डेथ हो गई थी। उसके बाद बड़ी संख्या में प्रोटेस्ट हो रहे हैं और रिसेंट में अनाउंसमेंट भी किया गया था यहाँ के मिनिस्टर्स के द्वारा, अटॉर्नी जनरल के द्वारा, कि हम लोग इसके बारे में जो है कमेटी एनालिसिस करेगी। और फाइनली डिसाइड किया गया है कि इस एक तरीके जुडिशरी के साथ मोरालिटी पुलिस का कोई लेना देना नहीं है और इसको इमीडिएटली अबोलिश जो है वो किया जाएगा। ईरान के सामने कई तरह के स्ट्रगल है। ईरान एक तो इंटरनल स्ट्रगल कर रहा है क्योंकि कंट्री के सामने कहीं ना कहीं इस तरह के प्रोटेस्ट डेफिनेटली और ज़्यादा चैलेंज क्रिएट करते हैं। सेकेंड, अगर हम बात करते हैं ईरान के ऊपर कई सारे सैंक्शन लगे हुए हैं न्यूक्लियर एक तरीके से डील को लेकर या न्यूक्लियर डील कैंसिल होने की वजह से, या फिर कह सकते हैं कि उसके अंदर विड्रॉ करने से यूएस में, तो उसके ऊपर अभी भी सैंक्शन कंटिन्यू है। इन सब के बीच में जब एक कंट्री पर इतने सारे सैंक्शन हो, जब जो मेजरली ऑयल पर डिपेंड हो एक्सपोर्ट करने में, वो ऑयल एक्सपोर्ट प्रॉपर नहीं हो पा रहा हो, उन सब के बीच में अगर इंटरनली भी इस तरह के प्रोटेस्ट होंगे तो किसी भी कंट्री के लिए न केवल पॉलिटिकल फ्रंट पर बल्कि इकोनॉमिक फ्रंट पर भी कई सारे चैलेंजेस है। इसलिए ये डिसीजन जो है ईरान को लेना पड़ा और उसको रिवर्स करना पड़ा, राइट।
इसके बाद यहाँ पर जर्मनी के आ, के फॉरेन मिनिस्टर जो है वो इंडिया के अंदर आए हुए हैं और उनकी स्टेटमेंट को लेकर एक एनालिसिस किया गया। जर्मनी की फॉरेन मिनिस्टर जो है जब पाकिस्तान में गई थी तब उन्होंने कश्मीर डिस्प्यूट को लेकर ये बताया था कि यूनाइटेड नेशन का एक बड़ा रोल होना चाहिए, लेकिन जैसे ही भारत के अंदर आई, भारत ने स्टेटमेंट को जब पाकिस्तान के अंदर ये गई थी तो काफ़ी क्रिटिसिज्म किया था कि इस तरह के स्टेटमेंट के कोई मतलब नहीं है और डेफिनेटली थर्ड कंट्री का इसमें कोई रोल होना भी नहीं चाहिए। अब ये इंडिया के अंदर आई तो इंडिया के बारे में डेफिनेटली इन्होंने कहा कि जर्मनी इस चीज़ को ऑब्जर्व करता है कि इकोनॉमिक कंस्ट्रेंट्स क्या है और इंडिया की इम्पोर्टेंस क्या है। इसके अलावा ये भारत से एक तरीके से रिक्वेस्ट भी करने आए कि रशियन ऑयल को लेकर जो यूरोपियन यूनियन या जी सेवन कंट्रीज़ की जो रिक्वेस्ट है ऑयल प्राइस कैप यानी रशियन ऑयल की कीमत निर्धारित कर देंगे हम लोग साठ बिलियन डॉलर, उसको जो है इंडिया भी फॉलो करे। खैर इंडिया फॉलो करेगा नहीं करेगा वो इंडिया की खुद की फॉरेन पॉलिसी होगी, लेकिन इन्होंने कहा कि ठीक है ये इशू जो है जम्मू एंड कश्मीर वाला भारत और पाकिस्तान के बीच में बायलेटरल जो है वो एक इशू है जिसको दोनों कंट्री मिलकर सॉर्ट आउट करे। तो अपने जो स्टेटमेंट को किस तरीके से रिवर्स करते हैं वेस्टर्न कंट्री, मैं रिपीट कर रहा हूँ, इनके लिए एक तो आने वाला दौर बहुत ख़राब है 2023, 24, 25 आप देखेंगे अगले तीन साल में वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ क्या होने वाला है, यू विल इमेजिन. और जिन लोगों को बड़ा शौक है फॉरेन में जाने का उनके लिए बहुत अच्छा होगा यहाँ पर कि वो अपनी विजिट्स को पोस्टपोन करें। मैं रिपीट कर रहा हूँ अगले तीन साल में, राइट। इसके बाद अब ये क्या कर रहे हैं, एक आइडियोलॉजी बेस चलते हैं। जैसे इंडिया जैसे जैसे राइज कर रहा है इनको वो चीज़ें हजम नहीं होती कि कोई कंट्री, एशियन कंट्री हमारे साथ कंपेयर किया जा रहा है या एक तरीके से इतनी ग्रोथ कर रहा है। इसके अलावा रसिया पे साठ डॉलर पर बैरल का जो सैंक्शन ये लगा रहे हैं, ये इनके ऊपर ही रिवर्स होने वाली चीज़ है। इंडिया ने बहुत पहले क्लियर किया था कि हम लोग केवल यूनाइटेड नेशन के डेजिग्नेटेड सैंक्शंस को ही फॉलो करते हैं, किसी भी इंडिविजुअल ग्रुप के, किसी भी इंडिविजुअल कंट्री के सैंक्शन को हम लोग फॉलो नहीं करते हैं। इसके अलावा जो साठ डॉलर पर बैरल की जो रिक्वेस्ट है, इंडिया और रशिया के जो बायलेटरल रिलेशन बहुत अच्छे टर्म्स में है और इंडिया कंटिन्यू रशिया से ऑयल जो है परचेज कर रहा है। हमने पहले ही बताया था कि इंडिया के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हमें सस्ते रेट पर तेल अवेलेबल कौन करवा रहा है। अगर यूएस करवा सकता इससे कम तो डेफिनेटली हम लोग यूएस से परचेज करेंगे, बट अगर आप नहीं करवा सकते थोड़ा सा शांत रहिए। और अगर आप आज भी देखेंगे भारत में ये ट्रेंड है कि अगर मान लेते हैं चार सब्जी वाले हैं और जहाँ पर सस्ती सब्जी मिलती है वहाँ पर परचेज़ की जाती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। हालांकि क्वालिटी को लेकर कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है, लेकिन तेल में जो क्वालिटी है उसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस होता नहीं है। आ, वो यहाँ पर भी आप देखेंगे उसमें पेट्रोकेमिकल्स के थ्रू उसको प्योरीफाई किया जाता है, वो प्रोसीजर अलग है। लेकिन फ़िलहाल ये एक इम्पॉर्टेंट है किस तरीके से स्टैंड जो है कंट्रीज़ का चेंज हो रहा है। अब आप लोगों के लिए पहला सवाल है, जब हम बात करें जर्मनी के बारे में, जर्मनी बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है और आई थिंक इस साल या पिछले साल भारत, इसी साल आई थिंक जून के आसपास भारत के प्राइम मिनिस्टर जो जर्मनी के अंदर गए थे।
जर्मनी को आपको आइडेंटिफाई करना है, जर्मनी की कैपिटल क्या है और जर्मनी की जितनी भी नेबरिंग कंट्री है उनके बारे में आपको नीचे कमेंट करना है। इसके अलावा अगर कोई इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल प्लेस जर्मनी के आसपास हो तो वो भी आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद पेज नंबर चार पे है, बेसिकली यहाँ पर एक न्यूज़ डिस्कस करी गई है। पंजाब के कुछ इकोनॉमिस्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को एक लेटर लिखा है और जिसके अंदर ये बताया गया कि पंजाब जो है अपने आप में डेट ट्रैप स्टेट की तरह जो है मूव कर रहा है। अगर ये सही है तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग चीज़ है, क्योंकि जितना राज्य में किसी भी स्टेट में हमें लगता है कि डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से हो रहा है, लेकिन उस डेवलपमेंट के पीछे अगर तेज़ी से डेट ट्रैप यानी कर्ज भी बढ़ रहा है तो ये किसी भी स्टेट के लिए कहीं ना कहीं चैलेंजिंग है। इसके अलावा बताया गया कि अगर ग्रोथ मोमेंटम को रिवाइव करना है तो अर्जेंट स्टेप जो सेंट्रल गवर्नमेंट को यहाँ पर लेने पड़ेंगे, इस तरह की स्टेटमेंट दी गई। इसमें आ, पूरा प्रोसीजर बताया गया कि 1980 के दशक में जब पंजाब के अंदर आ, बड़ी संख्या में मिलिटेंट मूवमेंट चल रहा था और उसके बाद फिर रिस्टोरेशन प्रोसेस शुरू हुआ, उसके इन सब चीज़ों की वजह से डेवलपमेंट काफ़ी ज़्यादा डिरेल हुआ है। और हम हमें चाहिए आने वाले टाइम में कि जो डेट ट्रैप के अंदर पंजाब फंसा हुआ है इसको कहीं ना कहीं सॉर्ट आउट किया जाए, क्योंकि फिस्कल पॉलिसी कहीं ना कहीं डिसफंक्शनल होती हुई नज़र आ रही है। अगर ऐसा है तो ये पंजाब के लिए आने वाला जो टाइम है वो डेफिनेटली चैलेंजिंग हो सकता है। और ये रिक्वेस्ट करेगी पंजाब के कुछ इकोनॉमिस्ट के द्वारा कि 2023-24 का जब बजट आए तब इस चीज़ को कंसिडरेशन किया जाए कि कैसे पंजाब को अगले आ, सात साल में अगले दो हज़ार तीस तक एक टारगेटेड रखे, कैसे debt trap debt trap free करना है। इसीलिए एक डिबेट भी शुरू होती है कई बार कि जब हम बात करते हैं कि क्या जो फ्री में चीज़ें अवेलेबल करवाई जाती है, जो चीज़ें देखो एजुकेशन, हेल्थ, ये ऐसी चीज़ें हैं जो डेफिनेटली आप सब लोगों के लिए अवेलेबल करवाइए, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे इलेक्ट्रिसिटी को लेकर एक डाउट रहता है कि क्या इलेक्ट्रिसिटी को हम लोग फ्री में अवेलेबल करवाएं, और अगर हम हर व्यक्ति के लिए फ्री में अवेलेबल करवाएंगे, जो electricity company already financial constraint face कर रही है, सर्वाइव कैसे करेगी, ये एक बड़ा सवाल है। और उस दौरान जब हम आने वाले टाइम में प्लान कर रहे हैं कि हम अपनी इलेक्ट्रिसिटी को कहीं ना कहीं चेंज करने वाले रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज में, तो ये बड़े सारे सवाल है वो किसी भी राज्य के लिए, केवल पंजाब के लिए नहीं, जहाँ पर भी आ, इस तरह की फ्री स्कीम्स है जो कहीं ना कहीं पब्लिक के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं है, या फिर एक तरीके से जो लोग टैक्स पेयर उनको लगता है कि नहीं ये चीज़ें हो रही तो हमारे साथ कहीं ना कहीं ये इशू है, ये हमारे साथ कहीं ना कहीं ये छल जैसी चीज़ें होती है। इसके अलावा मेघालय राज्य न्यूज़ में है, मेघालय अभी दो वजह से न्यूज़ में, एक तो असम और मेघालय के बीच में बॉर्डर पर कुछ फायरिंग के केसेज हुए तो उसको लेकर, और वो हमने पढ़ी भी थी। यहाँ पर डिस्कस हो रही है कि ड्रोन्स के थ्रू मेघालय के आ, कुछ एरिया के अंदर एक तरीके से कैसे मेडिसिन को या ड्रग्स को जो है पहुँचाया जाएगा उसके बारे में डिस्कस किया गया, और ये डिस्कस किया जा रहा है वेस्टर्न गारो हिल्स के अंदर, राइट। और यहाँ पर जो वर्टी प्लेन एक्स थ्री है इसको कस्टमाइज़ किया गया है कि ये पहला एक तरीके से फर्स्ट ड्रोन स्टेशन यहाँ पर डेजिग्नेट किया गया है मेडिकल सप्लाई के लिए। तो ड्रोन्स के एप्लीकेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट भी है और ड्रोन के एप्लीकेशन को लेकर UPSC प्री में सवाल हुआ भी है। तो किस तरीके से ड्रोन्स के थ्रू मेडिकल सप्लाई जो है जिन एरिया में बेसिक फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं की जा सकती वहाँ पर पहुँचाया जा सकता है, इसको लेकर यहाँ पर डेफिनेटली डिस्कस किया गया। और आने वाले टाइम में अगर हम बात करें जैसे वैक्सीन्स की डिलीवरी करनी हो, मेडिसिन्स हो, डायग्नोस्टिक सैंपल हो, ब्लड यूनिट हो, ये सारी चीज़ें वहाँ पर रिमोट हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ की तरह प्रोवाइड की जाए, इसको लेकर यहाँ पर स्टेप के बारे में डिस्कस किया गया। तो मेघालय राज्य कई वजह से न्यूज़ में रहता है, तो इस कॉन्टेक्स्ट में जो स्टेट है इनकी important geographical places, for example Garo Khasi Jaintia एक इंपॉर्टेंट हिल्स है। इसके अलावा नेक्स्ट ईयर मेघालय के अंदर इलेक्शन भी होने वाले, बहुत सारी चीज़ें डायरेक्ट और इनडायरेक्ट लिंक करके आपसे सवाल जो है वो हो सकते हैं। इसके बाद हम जाएंगे सीधा टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट वाले पेज में। टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में दो तीन पहले तो शॉर्ट में न्यूज़ कवर करी गई, उसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं कि न्यूज़ बेसिकली है क्या। फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ कवर करी गई है कि स्टेट का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, जब भी कैपेक्स वर्ड यूज़ होता है, कैपिटल एक्सपेंडिचर मैंने थोड़े दिन पहले बताया था, कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब होता है जब सरकार जो लॉन्ग टर्म के एसेट को जनरेट करने के लिए आ, पैसा खर्च करती है। लॉन्ग टर्म क्या होता है, जैसे करंट अकाउंट में क्या होता है कि किसी साल किसी कर्मचारियों की जो सैलरी होती है वो करंट अकाउंट एक साल के बाद समाप्त हो जाएगी। लेकिन कैपिटल अकाउंट में जो खर्च होता है, फॉर एग्जांपल हमने हाईवे बनाने में खर्च कर दिया, वो एक साल के लिए नहीं है, पाँच सात साल दस साल वो कम से कम स्टे करेगा और थोड़ा ज़्यादा भी कर सकता है अगर करप्शन न हो। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि रेवेन्यू इंक्रीज तो हुआ राज्यों का, लेकिन उन्होंने कैपिटल एक्सपेंडिचर में खर्च इतना नहीं किया है और ये 2.2% के आसपास यहाँ पर मेंशन किया गया। 18 राज्यों के बारे में बताया गया कि उनका पिछले छः महीनों में जो आज के फिस्कल ईयर चल रहा है, अप्रैल से लेकर अगले साल मार्च तक, इसमें बताया गया कि रेवेन्यू डेफिसिट जो है कम हुआ है, लेकिन फिर भी जो खर्चा वो थोड़ा कम कर रहे हैं और रेवेन्यू डेफिसिट जो है वो 75% तक इनका कम हो चुका है, राइट। यहाँ पर कितने परसेंट है, कितने स्टेट है, कितने परसेंट रेवेन्यू डेफिसिट कम हुआ है, ये सारी चीज़ें अवॉइड करिए। मेन जो पॉइंट्स है, कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, इसके अलावा रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है ये भी हमें पढ़ना चाहिए। रेवेन्यू डेफिसिट राजस्व घाटा जिसको बोल सकते हैं। रेवेन्यू डेफिसिट बहुत सिंपल सा एक वर्ड है, अगर आप इसको थोड़ा सा TECHNICAL पढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। बहुत सिंपल ये है कि आप उम्मीद कर रहे हैं कि हमें सौ रुपये की कमाई होगी फॉर एग्जांपल, लेकिन कमाई होती है हमें अस्सी रुपये की, है ना, तो वो एक तरीके से बीस रुपये डेफिसिट है, या आ, हम उम्मीद करते हैं हमारी इनकम के उससे कम होता है। यहाँ पर भी मेंशन किया गया रेवेन्यू डेफिसिट रिकॉर्ड करता है difference between the projected amount of income और एक्चुअल में हम लोग हम लोगों की इनकम क्या होती है। इसके अलावा आ, कई बार आता है फिस्कल डेफिसिट। फिस्कल डेफिसिट बहुत सिंपल सा है कि आप उम्मीद से ज़्यादा खर्च कर, कर, कर देते हैं। कई बार इसको बोला जाता है औकात से ज़्यादा खर्च कर देना, है ना, कि हज़ार रुपये की टी शर्ट है, आप एक पंद्रह सौ की ले रहे हैं तो वो आप शोबाजी के चक्कर में ले रहे हैं, लेकिन पाँच सौ रुपये का आपका फिस्कल डेफिसिट हो गया है। लेकिन अगर आप गवर्नमेंट के टर्म्स में देखते हैं तो कई बार फिस्कल डेफिसिट बहुत अच्छा होता है। फॉर एग्जांपल अगर हमें हाईवे कंप्लीट करना तो कुछ खर्च, कुछ हमने लोन लेकर हाईवे कंप्लीट किया तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट ही है, तो कुछ हद तक ठीक है। लेकिन अगर fiscal deficit, revenue deficit, budget deficit ये एक लिमिट से ज़्यादा हो रहा है, करंट अकाउंट डेफिसिट, तो डेफिनेटली वो प्रॉब्लमेटिक है। अगर गवर्नमेंट के टर्म्स में अगर आप देखेंगे या इकोनॉमिक्स के टर्म्स में देखते हैं तो अगर ये लिमिट में है तो कोई दिक्कत नहीं है, और लिमिट में नहीं है तो फिर दिक्कत ही दिक्कत है, राइट। इसके बाद झारखंड के फॉरेस्ट के बारे में एक ऑब्जर्वेशन किया गया, एक रिपोर्ट आई है फॉरेस्ट सॉइल हेल्थ कार्ड के द्वारा। ये बताया गया कि झारखंड के 69% जो सॉइल है फॉरेस्ट एरिया की, वो कहीं ना कहीं प्लांट ग्रोथ के लिए अनफिट हो चुकी है। क्यों ऐसा हुआ है? क्योंकि वहाँ पर नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी देखने को मिलती है, एक्यूट डेफिशिएंसी आपको देखने को देखने को मिलती है। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि ये जो रिपोर्ट है ये कहीं ना कहीं प्रिपेयर करी गई है फॉरेस्ट प्रोडक्टिविटी के द्वारा और ministry of forest and environment के डायरेक्शन के थ्रू। तो अगर यहाँ पर अगर हम बात करते हैं झारखंड के अंदर अगर फॉरेस्ट के अंदर इस तरह की इश्यूज़ है तो डेफिनेटली ये एक सीरियस प्रॉब्लम है। इसके अलावा बायो इकोनॉमी के बारे में भारत के मिनिस्टर साहब ने एक स्टेटमेंट दी है कि 80 बिलियन डॉलर की एक तरीके से बायो इकोनॉमी जो है 2022 में है और 2014 से लेकर अब तक काफ़ी ज़्यादा इसमें इम्प्रूवमेंट हुआ है। बायोटेक स्टार्टअप कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट हुआ है और 2021-22 में अगर हम बात करें अच्छे खासे स्टार्टअप भी स्टार्ट हुए, इस तरह की फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन दी गई है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, छत्तीसगढ़ राज्य ने एक डिसीज़न लिया है। छत्तीसगढ़ राज्य ने डिसीज़न ये लिया है कि भाई इलेक्शन से पहले 76% रिजर्वेशन कर दिया जाए और शायद ही किसी राज्य में 76% टोटल रिजर्वेशन का रिजर्वेशन होगा। इसके अलावा ये रिजर्वेशन तब है जब कई बार स्टेट का स्टेट के जो एक तरीके से रिजर्वेशन का प्रोसीजर बढ़ाया गया है, वहाँ पर हाई कोर्ट्स ने कई बार होल्ड किया है कि भाई 50% से ऊपर इम्परमिसिबल है, यानी ये परमिशन नहीं है। और फिर फिर बार बार से सेम पॉलिसी को प्रोमलिगेट करना क्या इंडिकेशन करता है कि क्या स्टेट गवर्नमेंट हाई कोर्ट्स के सुप्रीम कोर्ट्स की जजमेंट को जो फॉलो नहीं करती है। अगर आप ने ध्यान दिया हो, भारत में एक इम्पोर्टेंट जजमेंट आई थी रिजर्वेशन को लेकर। अब अब आप लोगों के लिए सवाल ये है कि रिजर्वेशन को लेकर जो जजमेंट आई थी सुप्रीम कोर्ट की आ, कि 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए, वो हिस्टोरिकल जजमेंट आपको बताने कि कौन से केस में आई थी। और इम्पोर्टेंट एक सवाल भी है इसी के साथ, यानी इसके साथ अटैच किया गया सेकंड क्वेश्चन के साथ ही। जब भी हम रिजर्वेशन के बारे में डिस्कस करते हैं, रिजर्वेशन इंसर्ट करना है, रिजर्वेशन कम करना है या बढ़ाना है घटाना जो भी करना है, रिजर्वेशन इंसर्ट के बारे में मान लेते हैं कि जैसे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए रिजर्वेशन इंसर्ट किया गया कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, तो कौन सा वो आर्टिकल है जिसके अंदर इंसर्ट किया जाता है रिजर्वेशन को लेकर सेक्शन, वो भी आपको नीचे कमेंट करना। मैं हिंट आपको दे देता हूँ, फंडामेंटल राइट वो है और उसी में उसको कहीं ना कहीं चेंजेस किए जाते हैं, उनके बारे में आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, राइट। इसके बाद इसके ठीक नीचे यहाँ पर आपको फोटोग्राफ नज़र आएंगे और ये फोटोग्राफ बेसिकली क्या है, इस फोटोग्राफ में आ, कवर किया गया कि किस तरीके से चाइना इंडियन ओशन में मूव कर रहा है और चाइना का इस मूव का क्या मतलब है, क्या मायने हैं। 21 नवंबर को चाइना की जो टॉप डेवलपमेंट एड एजेंसी है, इन्होंने China Indian Ocean region forum के नाम से एक समिट ऑर्गेनाइजेशन करी और ये बताया गया कि भाई आ, किस तरीके से ये रीजन इंटरेस्टेड है, स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट का इम्पोर्टेंट है और कैसे अपने इकोनॉमिक फुटप्रिंट को डेवलप कर सकता है चाइना, इसके बारे में भी जानकारी दी गई। इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें, ऑर्गेनाइजेशन ने कहा कि 19 कंट्री का पार्टिसिपेशन हुआ, बाद में ऑस्ट्रेलिया और मालदीव ने मना कर दिया कि इस तरह क्लेम जो है वो नहीं है, हमने ऑफिशियली पार्टिसिपेट नहीं करते। भारत इस चीज़ को किस तरीके से देखता है? इंडिया जब भी चाइना इंडियन ओशन में इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करता है, डेफिनेटली उसके ऊपर प्रॉपर नज़र रखता है, क्योंकि रिसेंट में चाइनीज़ चाइना का एक ट्रैकिंग वेजल युआन वांग फाई जो श्रीलंका के अंदर देखने को मिला, उसको लेकर हमारा कंसर्न है। और इंडिया का ये मानना है कि जब इस पूरे रीजन में Indian Ocean Rim Association already available है, तो इस तरह की कंट्रीज़ की या इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन की रिक्वायरमेंट क्या है, ये बड़े सवाल है। लेकिन इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है और UPSC प्री में इसको लेकर भी सवाल हुआ है, तो इस तरह के जो सवाल है वो डेफिनेटली आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद ई रूपी को लेकर यहाँ पर कुछ क्वेश्चन रेज करेंगे। For example Reserve Bank of India ने लास्ट वीक जो पायलट बेसिस पर डिजिटल रूपी को लॉन्च किया है और आ, ये मानना है कि इसके थ्रू जो है रूपी को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाया जा सकता है। जैसे क्रिप्टो करेंसी आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है, हालांकि क्रिप्टो करेंसी कभी अप कभी डाउन होता रहता है। इसके अलावा क्रिटिक्स का ये मानना है कि डिजिटल रुपये इतना ज़्यादा सक्सेसफुल एक आइडिया नहीं है, क्योंकि अगर आप क्रिप्टो करेंसी से कंपेयर करें, क्रिप्टो करेंसी किसी भी बैंक के द्वारा रेगुलेट नहीं होती, लेकिन अगर आप डिजिटल रुपये की बात करेंगे तो ये डेफिनेटली रेगुलेट करेगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। हालांकि इसके बाद ये भी कुछ लोगों का मानना है कि इसकी वजह से इकोनॉमिक ग्रोथ में डेटरेंट देखने को मिलेगा, यानी ये सही कदम नहीं है, तो इसका क्रिटिसिज्म जो है वो किया गया। ये जो दोनों टॉपिक है, जैसे चाइना का जो मूव इंडियन ओशन का, ये तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ई रूपी वाला जो टॉपिक है ये आप एक बार थोड़ा सा इसको जब आपके पास पीडीएफ आएगी, सॉफ्ट कॉपी आएगी, तब आप इसको एक बार थोड़ा सा देख लेना ताकि एक आइडिया जो है आपको इसको लेकर हो, राइट। इसके बाद पेज नंबर टेन पे जाएंगे और पेज नंबर टेन पे अफ़गानिस्तान के जो आ, मंत्री हैं उन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि हम लोग इंडिया का जो इन्वेस्टमेंट है उसके लिए आ, स्वागत करता अफ़गानिस्तान, कोई आपको दिक्कत होने नहीं देंगे सिक्योरिटी रिलेटेड इश्यूज़ को। हालांकि इन खुद की सिक्योरिटी कौन करेगा ये आने वाले टाइम में पता चलेगा। फिर खैर अफ़गानिस्तान को अभी इस टाइम पे ज़रूरत क्या है, वो है इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत, और अगर इंडिया इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो इनको कोई ऐसी दिक्कत है नहीं। इसके अलावा अफ़गानिस्तान ने कहा कि हम लोग इंडियन इन्वेस्टमेंट का खासकर अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करेंगे, ये सारी चीज़ें। इससे पहले ये एजुकेशन मिनिस्टर भी रह चुके हैं सोहेल शाहीन 1996 से 2001 तक। और इसके अलावा ये बताया गया कि पिछले 20 सालों में अच्छा खासा हमने कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट किया इंडिया ने। और रिसेंट में जब भारत की एक कह सकते हैं कि भारत के जो मिशन थे वहाँ पर जब इन्होंने टेक ओवर किया था तो एकदम से वहाँ से हमने विड्रॉ कर ली थी। हालांकि अभी TECHNICAL टीम वहाँ पर गई है। इन्होंने असिस्टेंट दिया कि भाई हम लोग सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे और पूरी दुनिया कहीं पर भी आपको थ्रेट नहीं होने देंगे, नुकसान जो है वो नहीं होने देंगे। लेकिन मेरा सवाल ये है कि जब हम अफ़गानिस्तान में थ्रेट के बारे में बात करते हैं तो अफ़गानिस्तान में आज के टाइम पे इतने ज़्यादा टेररिस्ट ग्रुप एक्टिव हो चुके हैं और ये कुछ कर भी नहीं पा रहे, क्योंकि केवल हाथ में बंदूक लेने से, हा हू करने से वहाँ पर आप चैम्पियन नहीं बन जाएंगे। आपको ग्राउंड रियलिटी का पता ही नहीं कि हो क्या रहा है, तो डेफिनेटली आप सर्वाइव कैसे करेंगे। पूरी दुनिया की किसी भी कंट्री ने आपको रिकग्नाइज नहीं किया है। खैर, अफ़गानिस्तान वो जगह है जहाँ इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा चैलेंज भी है। हम इनसे रिलेशन बिल्कुल ख़त्म भी नहीं कर सकते क्योंकि हमारी मजबूरी है, क्योंकि हमारे पाकिस्तान के साथ ऐसे रिलेशन नहीं है। तो अब हमें जाना कहाँ से पड़ेगा? अगर हमें सेंट्रल एशिया रूस के अंदर जाना है तो वो तरीका ये है कि आप ईरान और अफ़गानिस्तान से होते हुए जाए, तो थोड़ा बहुत रिलेशन हमें मेंटेन करना पड़ेगा। ये हमारी कह सकते हैं मजबूरी, क्योंकि इनकी ज्योग्राफिकल लोकेशन जो है वो इस तरीके से है। इसके अलावा यहाँ पर कोई पर्टिकुलर न्यूज़ नहीं है जो एग्ज़ाम परस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो, उसी के बारे में यहाँ पर आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा जो इम्पोर्टेंट होगा। इसके बाद पेज नंबर 11 पर अगर हम बात करें, यहाँ पर नेवी डे सेलिब्रेशन के दौरान इंडिया की प्रेसिडेंट जो है वो ईस्टर्न कमांड जहाँ ने, नेवी की है विशाखापट्टनम, वहाँ पर गई और इन्होंने बताया कि इंडिया की ग्रोथ और प्रॉस्पेरिटी जो है ये ओशियन से लिंक है। ऐसा पहली बार हो रहा है कि जब हम हम देखते हैं कि हमारी आर्म फोर्स, चाहे नेवी हो, आर्मी हो, एयरफोर्स हो, इनके जो जो एक तरीके से डेज सेलिब्रेट किए जाते हैं जनरली दिल्ली में किए जाते थे, लेकिन अब से ये चेंज कर दिया गया कि अलग अलग राज्यों के अंदर अलग अलग जगह पर ये सेलिब्रेट किए जाएंगे। जैसे हमने इंडियन एयरफोर्स में देखा कि चंडीगढ़ वाली जगह पर सेलिब्रेट किया गया, इसी तरीके से नेवी का विशाखापट्टनम में सेलिब्रेशन किया गया। 1971 में इंडियन नेवी के रोल के बारे में डिस्कस किया गया और कैसे हम लोग जो है वो आत्मनिर्भर भारत की तरफ आगे बढ़ सकते हैं, इंडियन नेवी को और ज़्यादा स्ट्रेंथन किया जाए, इसको लेकर भी डिस्कस किया गया। और नेशनल ओपन एयर रेंज इस तरह की स्ट्रेटजीज के बारे में डिस्कस किया। विशाखापट्टनम की इंपॉर्टेंस के बारे में बताया गया, कितनी रिच मैरीटाइम हिस्ट्री है और किस तरीके से विशाखापट्टनम इंपॉर्टेंट है। 1971 के वार में जो पाकिस्तान की नेवल सबमरीन है गाजी, इसको कैसे संक कर दिया गया था विशाखापट्टनम में। ये जो मूवी है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा जब भी आप फ्री हो ना, गाजी अटैक करके मूवी है, ये आपको मूवी ज़रूर देखनी चाहिए क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से इंडियन नेवी ने आ, पाकिस्तान की जो नेवी है, नेवल सबमरीन्स को गाजी किस तरीके से उसको डुबो दिया था। ये अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है और हिस्टोरिकल ये आ, कह सकते हैं विक्ट्री 1971 के वार में जो चीज़ें बदल कर रख दी थी इसने, वो भी अपने आप में इम्पोर्टेंट है आ, इस मिशन ने, राइट। इसके बाद इसके बाद पेज नंबर 12 पे यहाँ पर मेंशन किया गया कि जो ट्रैफिकर्स होते हैं, जो आ, आप ऑनलाइन जो बच्चे होते हैं खासकर उनको बच्चे भी अगर हम बोल देते हैं तो उनको थोड़े नाराज़ हो जाते हैं कि हमें बच्चे क्यों बोल दिया। 16-17 साल के जो लड़के होते हैं, लड़कियाँ होती हैं, ये बताया गया कि जो ऑनलाइन क्राइम हो रहे हैं उसके ये विक्टिम बन रहे हैं। जैसे एक यहाँ पर स्टोरी कवर करेगी, एक लड़की है प्रीति जिसका नाम बदला गया है, और उसके पास ताज़ा ताज़ा स्मार्टफोन आया था, चैटिंग शुरू की, एक लड़के के साथ बातचीत शुरू हुई, फ्रेंडशिप हुई, प्यार मोहब्बत जो भी चीज़ें हुई। उसके बाद फिर वो मिली कहाँ पर, पंजाब, राजस्थान से थी वो, पंजाब में उसको मुश्किल से सेव करके लाया गया। तो इस तरह के क्राइम जो है वो कंटिन्यू इंक्रीज और कोविड नाइन्टीन के बाद ऑनलाइन जो सोर्सेज है वो डेफिनेटली इंक्रीज हुए हैं। और इसमें क्या हो रहा है कि जो चैट एप्लीकेशन है, डेटिंग एप्लीकेशन है, मैरीटाइम साइट्स है, गेमिंग प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन क्लासरूम, इनके थ्रू जो है डेटा को या आपके नंबर को, आपकी डिटेल्स को चोरी किया जाता है और उसके बाद फिर जो है वो एक्टिव हो जाते हैं। इसमें राजस्थान, वेस्ट बंगाल, झारखंड, मध्य प्रदेश, यहाँ पर बड़ी संख्या में महिलाओं और बच्चों के अगेंस्ट जो है वो अब्यूजिंग के, ब्लैकमेल के, ट्रैफिकिंग के जो है केसेस देखने को मिलते हैं। तो जो सोलह सत्रह साल के बच्चे या बच्चियाँ हैं, लड़के या लड़कियाँ हैं, जिनको लगता है कि हम बहुत बड़े हो गए हैं और जो ये बोलते हैं कि मेरे बाबू ने खाना खाया कि नहीं खाया, तो भाई ये बहुत ही सीरियस केस है। और आप एज ए चाहे पेरेंट्स हो या आप एक तरीके से बड़े भाई बहन हो, या आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप जितने भी डिजिटल गैजेट्स हैं उनके ऊपर प्रॉपर नज़र रखें, खासकर सोशल मीडिया के ऊपर, क्योंकि इसका बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट हो रहा है। और यहाँ पर रिपोर्ट ये बताते हैं कि लगातार साइबर क्राइम खासकर बच्चों के अगेंस्ट वो इंक्रीज हुए हैं, जैसे ऑनलाइन अब्यूज़ के जो केसेस है वो कंटिन्यू हुए हैं। इसी सब इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए ज़रूरी है कि हमें एन जी ओज़ की हेल्प चाहिए या गवर्नमेंट को इसको लेकर स्टेप लेने पड़ेंगे, क्योंकि इस तरह की चीज़ें जो है वो मेंटल टॉर्चर भी करती है। मान लेते हैं कि बच्चे के साथ इस तरह की घटना होती है तो वो केवल उस घटना से तो सर्वाइव कर जाएगा, लेकिन परमानेंटली उसको कहीं ना कहीं दिमाग में चीज़ बैठ जाएगी कि इस तरह की चीज़ें होती हैं और मेंटल कहीं ना कहीं इश्यूज स्टार्ट होते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि आज के टाइम पे जो यंग जनरेशन होती है बहुत ज़्यादा अग्रेसिव भी जिसको बोल सकते हैं, बहुत ही क्विक डिसीजन लिया कि कोई थ्रीट हो गया, कोई ब्लैकमेल करना शुरू किया, बाद में सुसाइड जैसी घटनाएं होती हैं, वो बहुत ही ख़राब है। क्योंकि मेंटली एक व्यक्ति डिस्टर्ब होता है तो वो डिसीजन ही नहीं ले पाता कि सही क्या है गलत क्या है। तो ये डेफिनेटली एक सीरियस इशू है। इवन चाइल्ड पोर्नोग्राफी जिसको मल्टी बिलियन डॉलर का एक इंडस्ट्री बना दी गई, इसको लेकर स्ट्रिक्ट एक्शन लेने की रिक्वायरमेंट है, चाहे वो गवर्नमेंट के द्वारा हो, चाहे पेरेंट्स के द्वारा हो, चाहे फिर एक तरीके से कह सकते हैं कि सोसाइटी के द्वारा। क्योंकि हमारी सोसाइटी में हो क्या रहा है आज के टाइम पे, अगर हम देखते हैं कोई इस तरह के ऑनलाइन सर्कुलेट की जाती है तो वो सर्कुलेशन लगातार इंक्रीज होता है, न कि उसको रोकने के बजाय। तो ये भी इंश्योर करना चाहिए कि कल किसी और का बच्चा है तो परसों जो है हमारा बच्चा भी हो सकता है, तो इस तरह की चीज़ें ना हो, इसको लेकर इंश्योर करना पड़ेगा कि जॉइंट रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें लेनी पड़ेगी ताकि इस तरह की घटनाओं को रोका जा सके। इसके अलावा सिंगापुर में एक कानून बन रहा है या अमेंडमेंट हुआ है वहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन में, और ये अमेंडमेंट इसलिए विशेष है क्योंकि इसमें इंडिया के सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को इंडिकेशन किया गया है होमोसेक्सुअलिटी या एक तरीके से सेम केस में अगर हम बात है सेम जेंडर में अगर कोई मैरिज करता है, रिलेशन एस्टेब्लिशमेंट करता है, तो उसको डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया होमोसेक्सुअलिटी को। सेक्शन 377 जो आईपीसी का था उसी को यहाँ पर एग्जांपल दिया गया और बताया गया कि हम लोग भी इसी तरीके से चीज़ें वहाँ पर बदलने वाले, ताकि कोर्ट्स के थ्रू ये चीज़ें ना हो, ये हम लोग गवर्नमेंट के थ्रू ही इस चीज़ों को सॉर्ट आउट करें, राइट। इसके बाद पेज नंबर 14 वर्ल्ड अफेयर, क्योंकि मंडे को बिजनेस नहीं आता और इकोनॉमी वाला पेज नहीं होगा, तो यहाँ पर सबसे पहले डिस्कस किया गया कि इंडोनेशिया का माउंट सेमेरू वोल्केनो जो है काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो चुका है और वहाँ पर तेज़ी से अगर हम बात करते हैं अलर्ट्स जो है वो ट्रिगर किए जा रहे हैं। इंडोनेशिया इस टाइम पे बहुत ज़्यादा न्यूज़ में एक कंट्री है, मैं रिपीट करता हूँ क्यों। इंडोनेशिया में एक तो जी ट्वेंटी समिट हुई, इसके अलावा वहाँ पर फुटबॉल स्टेडियम में क्राउड में भगदड़ मचने से काफ़ी लोगों की डेथ हो गई थी। इसके बाद वहाँ पर एक अर्थक्वेक आया और अब वहाँ पर वोल्केनो एरप्ट हो गया है और पिछले साल इसी पर्टिकुलर एरिया में काफ़ी लोगों की डेथ हो गई थी। तो यहाँ पर बताया गया इंडोनेशिया का माउंट सेमरू जो है ये एरप्ट हो चुका है और इसकी वजह से क्लाउड के अंदर जो है धुआं ही धुआं आपको नज़र आएगा और इसी वजह से यहाँ पर लोगों को शिफ्ट किया जा रहा है। तो ये न्यूज़ में है, राइट। इसके बाद अगर हम बात करें चाइना के जो थ्री एस्ट्रोनॉट्स हैं वो छः महीने का लंबा मिशन के बाद वापस अर्थ पर आ गए। चाइना कोशिश कर रहा है कि अपना खुद का स्पेस स्टेशन डेवलप किया जाए और इसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर हम देखते हैं कि इन्होंने एस्ट्रोनॉट्स को भेज रहे हैं, एक तरीके से लगातार एफर्ट्स कर रहे हैं। और इसके बाद ये जो थ्री एस्ट्रोनॉट्स हैं ये बेसिकली गोबी डेजर्ट जो नॉर्थर्न चाइना है वहाँ पर ये इन्होंने लैंड किया, इसके बारे में जानकारी दी गई है। इसके बाद अगर आप वर्ल्ड अफेयर में देखेंगे तो दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। पहला एक तो है OPEC plus countries. OPEC plus countries क्या है, जो सऊदी अरेबिया और रशिया के एग्रीमेंट है कि जो थर्टीन ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री है जिसको ओपेक कंट्री बोला जाता है, उनके साथ जो एग्रीमेंट किया जाता है उनका आ, उन्होंने एक लिमिट लगा रखी है कि हम लोग इतना ऑयल प्रोडक्शन करेंगे। और उसके बाद ये भी बताया गया कि अगली मीटिंग जो है जून 2023 में होगी। देखो कई सारी वजह है जिसकी वजह से इन्होंने ऑयल का प्रोडक्शन थोड़ा कम कर दिया। पहला, एक तो ऑयल की डिमांड कम हुई है, सेकंड रिसेंट में भी डिसीजन लिया गया कि European Union, G seven, Australia की सिक्सटी डॉलर पर बैरल जो है एक तरीके से कैप लगा दी जाएगी रशियन ऑयल पर। उस कॉन्टेक्स्ट में भी डिसीजन लिया गया कि भले ही कैप लगा दी जाए लेकिन ऑयल का प्रोडक्शन इतना ही रहने वाला है। मैं, मैं पहले ही बता रहा था कि जो ऑयल को लेकर जितना यूरोप खुश हो रहा है ये उसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल पैदा करेगा, क्योंकि अगर मान लेते हैं कि रशिया इन कंट्रीज को ऑयल देने से मना कर देता है तो रशिया के लिए भी प्रॉब्लम है कि वो ऑयल इनको दे कि ना दे, आ, क्योंकि अगर ऑयल सेल नहीं करेगा तो इकोनॉमिक के उनके पास पैसा कहाँ से आएगा, और ऑयल अगर सेल करेगा तो वो क्या कंडीशंस को फॉलो कर रहा है ये भी सवाल है। लेकिन यूरोपियन कंट्री जो टू थर्ड एक तरीके से डिपेंडेंट है रशिया के ऊपर, उनके सामने बड़ा संकट पैदा होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि इस पूरे सिनेरियो में हम चाइना के अंदर वीकर एनर्जी डिमांड है, तो ये डिसीज़न लिया गया कि भाई तेल की कीमत जो है वो आ, कम हो सकती है, क्योंकि प्रोडक्शन कम हो रहा है लेकिन वहाँ पर डिमांड भी धीरे धीरे कम हो रही है, तो इस वजह से ये डिसीज़न लिया गया है। अब आप लोगों के लिए सवाल है, जब हम ओपेक या ओपेक प्लस कंट्रीज़ के बारे में बात करते हैं तो ओपेक प्लस कंट्रीज़ में कौन कौन सी कंट्रीज़ को आप इंक्लूड करेंगे, ये आप लोगों के लिए सवाल है, तो इसके बारे में ज़रूर आप नीचे कमेंट करिए। इसके बाद इसके ठीक राइट हैंड साइड में इज़राइल के जो प्रेसिडेंट है वो बेसिकली जा रहे हैं बहरीन की विजिट पर, और बहरीन वो कंट्री है जिनके साथ 2020 में नॉर्मल नॉर्मलाइजेशन किया था रिलेशन को इज़राइल ने। बहरीन है, मोरक्को है और यूएई है। इज़राइल के प्रेसिडेंट जो है वो इस तरीके से एक छोटी सी गल्फ़ किंगडम वहाँ पर उन्होंने विजिट कर रहे हैं। हालांकि इज़राइल में प्रेसिडेंट की जो पोस्ट है बहुत ही सेरेमोनियल टाइप की होती है, लेकिन ये बताया कि 2020 में रिलेशन को नॉर्मलाइजेशन किया गया था। इससे पहले इजिप्ट और जॉर्डन के साथ रिलेशन को नॉर्मलाइजेशन किया गया था। इन्होंने कहा कि भाई हम चीज़ों को और ज़्यादा नॉर्मलाइजेशन करना चाहते हैं, इस रीजन में स्टेबिलिटी पर काम करना चाहते हैं, अलायंस को बढ़ाना चाहते हैं। ये सारी चीज़ें इकोनॉमिक, क्लाइमेट और सिक्योरिटी इश्यूज़ पर डिस्कस किया गया। तो पहले प्रेसिडेंट बन गए, ये फर्स्ट प्रेसिडेंट बन गए हैं जो इज़राइल की सॉरी बहरीन की विजिट पर ये गए हैं। इसके अलावा एंड में बताया गया कि ईरान भले ही न्यूक्लियर डील कैंसिल हो ना हो, लेकिन ईरान ने काम करना शुरू कर दिया सेकंड या न्यू न्यूक्लियर पावर प्लांट पर। सेकंड तो नहीं है लेकिन न्यू न्यूक्लियर पावर प्लांट पर इसका क्या इम्पैक्ट होगा कि क्या जो न्यूक्लियर डील है वर्ल्ड पावर्स के साथ वो कंटिन्यू होगी या सक्सेसफुल होगी या नहीं, ये कुछ सवाल है। लेकिन उन सब के बीच में ईरान का डिसीजन पूरी दुनिया के लिए एक तरीके से नज़र रखने वाला। ईरान कंटिन्यू कोशिश कर रहा है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तरीके से कि उनके पास न्यूक्लियर वेपन आ पाए, और न्यूक्लियर वेपन का मतलब होगा वो पूरे रीजन को ब्लैकमेल कर सकता है। जैसे सऊदी अरेबिया भले ही पैसा हो, लेकिन जब न्यूक्लियर वेपन उसके सामने खड़ा होगा तो सऊदी अरेबिया को भी सरेंडर करना पड़ेगा, क्योंकि ऑप्शन नहीं है। न्यूक्लियर वेपन जो है वो जैसे नॉर्थ कोरिया पर अमेरिका अटैक क्यों नहीं कर पा रहे? क्योंकि उनके पास प्रॉपर न्यूक्लियर वेपन, कई बार वेपन का होना इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि दूसरी कंट्री आप पर अटैक करने से पहले पंद्रह बार सोचे, ठीक है। तो ये एक इम्पोर्टेंट है। फिलहाल the Hindu news analysis में इतना ही। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जितने भी क्वेश्चन है आप सभी एक्टिवली पार्टिसिपेट करिए और उनको आंसर करिए। Thank you, जय हिंद।